नमस्कार। आज हम लोग जीवनी साहित्य का परिचय पर बातचीत करेंगे। जीवनी साहित्य है क्या और जीवनी साहित्य से हम क्या समझते हैं? जीवनी साहित्य के बारे में अगर कहा जाए तो पहली बात तो यह, जीवनी साहित्य वह साहित्य है जो जीवन के एकदम समीप है, जहां रचनाकार से यह अपेक्षा की जाती है कि कल्पना केवल जीवन के सत्य को उजागर करने के लिए ही उपयोग में आए और मूल रूप से जीवन के सार संबंधित घटनाओं को स्थान दिया जाएगा। ऐसे साहित्य को जीवनी साहित्य कहा जाता है। लेखन जगत में इस जीवनी साहित्य को दो आधारों पर विभाजित कर दिया गया। पहला आत्मकथा, जिसे हम अंग्रेजी में ऑटोबायोग्राफी भी कहते हैं। आत्मकथा स्वानुभूति की एक लेखन विधा है। आत्मकथा के द्वारा लेखक अपने जीवन से संबंधित महत्वपूर्ण घटनाओं, विचारधारा, निजी अनुभव, क्षमताओं और दुर्बलताओं, तमाम परिस्थितियों का वह तटस्थ होकर पाठक के सम्मुख प्रस्तुत करता है। साहित्य में अभिव्यक्ति के विविध रूपों में मानव जीवन के सर्वाधिक निकट माने जाने वाली यह विधा है आत्मकथा। आत्मकथा में रचनाकार अपने संपूर्ण जीवन के किसी अंश अथवा घटना का क्रमबद्ध वर्णन प्रस्तुत करता है। आत्मकथा में कल्पना प्रवणता और रागपरक वैयक्तिक अनुभूति का प्राधान्य होता है। तो दूसरी तरफ जिसे हम बायोग्राफी कहते हैं, इनमें दूसरे के जीवन की घटनाओं को लिखा जाता है। इस पर कथा को अब केवल जीवनी के नाम से ही जाना जाता है। यहाँ हम संक्षेप में परकथा अर्थात जीवनी पर चर्चा करने वाले हैं और जीवनी किसी व्यक्ति के जीवन का लिखित वर्णित वृत्तांत। इतिहास लेखक की भांति जीवनी लेखक भी अपने चरित्र नायक के जीवन का वर्णन सत्य घटनाओं के आधार पर करता है। इतिहास का लेखक घटनाओं का विवरण देता है और विश्लेषण करता है, जबकि जीवनी का लेखक घटनाओं से आगे बढ़कर अपने चरित्र नायक के जीवन का रोचक ढंग से चित्रण भी प्रस्तुत करता है।
जीवनी में व्यक्ति विशेष के कथा संबंध में बिखरी पड़ी सामग्री का सुसज्जित रूप होता है। वास्तव में जीवनी लेखक की कला का रहस्य चरित्र नायक के जीवन की घटनाओं की सत्यता की रक्षा करते हुए उनके आधार पर उसके व्यक्तित्व की पुनः सृष्टि करना ही है। चरित्र नायक के जीवन की विविध घटनाओं में से आवश्यक घटनाओं को चुनकर जीवनी का लेखक ऐसी शैली में प्रस्तुत करता है जिससे जीवनी कथा शैली रोचक हो उठती है। अब अगर हम जीवनी के गुणों पे बात करें कि जीवनी गद्य साहित्य एक ऐसी विधा है जिसमें कला, आलोचना और विवेचन की मिलीजुली प्रक्रिया कार्य करती है। अतः उसके तथ्यों का निरूपण न तो उपन्यास, कहानी, नाटक आदि के तथ्यों की बात हो सकता है और नहीं निबंध या आलोचना की बात। उसकी कसौटियां निर्धारित की जा सकती हैं। इसका अपना एक अद्भुत प्रारूप है जिनमें कथा, चरित्र, गुण, विवेचन सब कुछ रहता है। अतः जीवनी लेखक को कुछ अनिवार्यता का ध्यान रखना पड़ता है जिनके बिना जीवनी एक पूर्ण और असफल जीवनी नहीं बन सकती। आज वर्तमान समय में जीवनी साहित्य की लोकप्रिय विधा के रूप में हम जानते हैं। इसके लेखन में वैज्ञानिक दृष्टि और प्रमाणिक तथ्य होना ही चाहिए, होता ही है। लेखन की कला में जितनी कलात्मकता होगी वह जीवनी उतनी ही प्रामाणिक समझी जाएगी। जीवनी लेखक को उन सभी तथ्यों की जानकारी होनी चाहिए जिन्होंने उसके चरित्र नायक के जीवन पर प्रकाश डाला हो। घटनाओं को प्रस्तुत भी उसी क्रम में करना चाहिए जिस क्रम में वह विघटित हुए। जीवनी लेखक अपने नायक के चरित्र में स्वाभाविकता लाने के लिए जीवन को क्रमशः अन्वेषित एवं उद्घाटित करना चाहिए। अर्थात आरंभ से ही उसके केवल गुणों को ही नहीं वरन दोषों को भी तटस्थ भाव से वर्णन करना चाहिए। जीवनीकार के लिए अनिवार्य हो जाता है कि वह जिस पर भी जीवनी लिखने जा रहा है वह अध्ययनशील होकर उस व्यक्ति को जाने, साथ ही उसके साथ एक तादाद बना ले। ऐसा न करने पर रोचकता और ज्ञान का अभाव होता है। जीवनी लेखन की सीमाएं और चुनौतियां क्या हैं, तो इस पर अगर हम बात करें तो सबसे पहले रामचंद्र तिवारी जी का यह उदाहरण देखना चाहिए, पढ़ना चाहिए। वे जब कहते हैं कि वस्तुतः जीवनी लेखन के लिए जिस मनोभूमि की आवश्यकता होती है, हिंदी साहित्य में अब तक उसका अभाव है।
आत्मकथा की रचना के लिए खुला हुआ मन जो अपनी समस्त दुर्बलताओं को स्वीकार कर सके आवश्यक है। दूसरे की जीवनी लिखने के लिए चरित नायक के संबंध में पूर्ण जानकारी अपेक्षित है और चरित नायक के प्रति पूज्य भाव या प्रशंसात्मक दृष्टिकोण होने के कारण प्राय उसके जीवन के प्रसंग छोड़ दिए जाते हैं, जिन्हें वैज्ञानिक दृष्टि समान महत्व दिया जाना चाहिए। हर मनुष्य के जीवन में ऐसे क्षण आते हैं जब देवता होता है और ऐसे भी क्षण आते हैं जब उसके अचेतन में दबा हुआ पशु हुंकार उठता है। जीवनी लेखक के लिए आवश्यक है कि वह तटस्थ भाव से उभय स्थितियों का चित्रण करे। जीवनी लिखने का कार्य उस समय और कठिन हो जाता है जब लेखक और चरित्र नायक में पिता पुत्र, पति पत्नी, गुरु शिष्य का संबंध होता है। यह अन्य गद्य विधाओं से कैसे अलग हो सकती है, इस पर भी यह हमको जानना चाहिए। जी, जीवनी जितनी रोचक विधा है उतनी ही गंभीर है। इसकी गंभीरता ही इसे अन्य गद्य विधाओं से अलग बनाती है। जहां सभी में रोचकता हो सकती है, सभी विधाएं खास तरह की स्वतंत्रता स्वतंत्रता लिए होती हैं, वहीं यह जीवनी निबंध से कहीं ज़्यादा बधी हुई है। अन्य विधाएं लेखन में व्यक्तिगत तो छूट मिलती है या लिए रहती है, मगर यहाँ लेखक केवल साधन मात्र होता है। चरित नायक के जीवन को चरितार्थ करने वाला साधन वह पूर्ण रूप से चरित नायक के जीवन एवं घटनाओं पर निर्भर रहता है। यह अन्य विधाओं की अपेक्षा अधिक वैज्ञानिक दृष्टि की मांग करती है या करता है। हिंदी साहित्य की पहली जीवनी की बात करें तो हिंदी साहित्य के आदि काल में पुष्पदंत के तिरसठी महापुरुष गुणालंकार, जिसे महापुराण नाम से जाना जाता है, इसमें तिरसठ महापुरुषों का जीवन चरित्र वर्णित है। कुछ विद्वान हिंदी की पहली जीवनी की उपाधि भक्ति काल के नाभादिस दासकृत भक्तमाल को देते हैं। यह बहुत प्रसिद्ध हिंदी ग्रंथ है। नाभादास का प्रसिद्ध ग्रंथ भक्तमाल संवत 1642 के बाद बना और संवत सत्रह सौ उनहत्तर में प्रियादास जी ने उसकी टीका लिखी। इस ग्रंथ में 200 भक्तों के चमत्कारपूर्ण चरित्र 316 छप्पयों में लिखे गए। इसे पहली जीवनी कहे जाने पर कुछ विद्वानों को मतभेद है, क्योंकि इन चरित्रों में पूर्ण जीवन वृत्त नहीं है, केवल भक्ति की महिमा सूचक बातें दी गई। इनका उद्देश्य भक्तों के प्रति जनता में पूज्य बुद्धि का प्रचार जान पड़ता। यह उद्देश्य बहुत अंशों में सिद्ध भी हुआ। आज उत्तरी भारत के गांव-गांव में साधु वेशधारी पुरुषों को शास्त्रज्ञ विद्वानों और पंडितों से कहीं बढ़कर जो सम्मान और पूजा प्राप्त है, वह बहुत कुछ भक्तों की करामातों और चमत्कारपूर्ण वृत्तांतों के सम्यक प्रचार से संभव हो पाया।
अगर हम संतों या महात्माओं पर आधारित जो जीवनियाँ हैं उस पर बात करें तो भारत एक ऐसा देश रहा है जिसने संतों को सदैव महत्व दिया है। संत वे जो संसार को जानने में सत्य की ओर अग्रसर है। तत्कालीन समाज में ऐसे कई संत थे जो लोगों के जीवन को खूब प्रभावित कर रहे थे। ऐसे में उनके जीवन को जानने की जिज्ञासा भी बनी हुई थी। ऐसे संतों में दयानंद, महात्मा गांधी, गुरु नानक देव, श्री शंकराचार्य, विवेकानंद, श्री अरविंद, चैतन्य महाप्रभु और ईशा प्रमुख है। अगर इन पर लिखी गई कुछ जीवनियों की बात करें तो दयानंद सरस्वती पर आधारित जो जीवनियाँ मिलती हैं, गोपाल शर्मा कृत दयानंद दिग्विजय अठारह सौ इक्यासी में, चिन्मालाल वैश्यकृत स्वामी दयानंद, स्वामी सत्यानंद की दयानंद प्रकाश 1919 में, महात्मा गांधी पर आधारित जीवनियाँ लक्ष्मण प्रसाद भारद्वाज कृत महात्मा गांधी उन्नीस सौ उनतालीस, घनश्याम दास बिरला कृत बापू 1940, ज्योति प्रसाद मिश्र निर्मल कृत महात्मा गांधी 1940, सुशीला नायर कृत बापू के कारावास की कहानी उन्नीस सौ उनचास, जैनेन्द्र कृत अकाल पुरुष गांधी उन्नीस सौ अड़सठ, घनश्याम दास बिरला कृत मेरे जीवन में गांधी 1975, गुरु नानक देव पे मन्मथनाथ गुप्त कृत गुरु नानक 1938, श्री शंकराचार्य पर बलदेव उपाध्याय कृत श्री शंकराचार्य 1950, विवेकानंद जी पर हंसराज रहबर कृत योद्धा संन्यासी विवेकानंद, श्री अरविंद पर डॉक्टर शिवप्रसाद सिंह कृत श्री अरविंद उन्नीस सौ बहत्तर, चैतन्य महाप्रभु पर अमृतलाल नागर कृत चैतन्य महाप्रभु 1975 और ईशा पे डॉक्टर रघुवंश कृत मानव पुत्र ईसा जीवन और दर्शन 1985। यह प्रमुख जीवनियों को हम पढ़ सकते हैं। अगर हम ऐतिहासिक चरित्रों पर आधारित जो जीवनी है उसकी बात करें तो गुलाम भारत को कुछ ऐसे ऐतिहासिक चरित्रों की भी तलाश थी जो उनको प्रेरित कर सके, साथ ही उन्हें जानकर अपने अंदर ऊर्जा का संचार कर सके। ऐसे में लेखकों ने इन ऐतिहासिक चरित्रों के व्यक्तित्व और उनसे जुड़ी प्रेरित घटनाओं को लिखना शुरू किया। अब जैसे राधा कृष्ण दास कृत आर्य चरितामृत बप्पा रावल अठारह सौ चौरासी, कार्तिक प्रसाद कृत महाराजा विक्रमादित्य अठारह सौ तिरानवे, अहिल्याबाई अठारह सौ संतानवे, संपूर्णानंद कृत महाराज छत्रसाल 1916, सम्राट हर्षवर्धन 1920, सम्राट अशोक 1924, हंसराज रहबर कृत राष्ट्रनायक गुरु गोविंद सिंह। अगर राजनैतिक चरित्रों पर जो आधारित जीवनियों की बात करें जो लिखी गई, तो राजनीति के क्षेत्र के नेता के जो संवाद के गहरे लोगों से जो जुड़ाव था, इनके लोगों से संबंध जो हुए जो अपेक्षाकृत गहरा जीवंत होता था, लगता था, जनता द्वारा खूब स्नेह प्रेम सम्मान मिलता था।
इन सब पर एक बात तय होती है कि इनकी लोकप्रियता की कोई सानी नहीं। और तब बात ऐसे व्यक्तित्व की की जाए जो भी नेता, संत, लोकप्रिय या ऊंची कोई भी ऐसा हो, तो गांधी संत भी थे और प्रसिद्ध राजनैतिक चरित्र भी। लोगों पर इनकी अटूट श्रद्धा थी, इन पर काफ़ी मात्रा में जीवनियाँ लिखी भी गई। वहीं अगर हम जननायकों पर जो जीवनियाँ लिखी गई उनकी बात करें तो मन्मथनाथ गुप्त कृत चंद्रशेखर आज़ाद, राम बेरी बेनी, राम वृक्ष बेनीपुर कृत जयप्रकाश नारायण, ऐसे उदाहरण जिन्हें लंबे समय तक खूब पढ़ा गया। और घनश्याम दास बिरला एक ऐसा नाम जिनके संपर्क का जो क्षेत्र बहुत बड़ा है, साहित्यकार के साथ प्रसिद्ध राजनैतिक चरित्र नायक भी रहे। रामनिवास जाजू ने इन पर बहुत सुंदर जीवनी मरुभूमि का वह मेघ 1986 में लिखी, लोगों ने इसे खूब पसंद किया। रामचंद्र तिवारी इस पर लिखते हैं कि बिरला जी महात्मा गांधी से प्रभावित थे, उनमें मनुष्योचित औदात्य था, वे एक सुसंस्कृत एवं कला प्रेमी व्यक्ति थे, देश की आर्थिक प्रगति के लिए चिंतित रहते थे, राष्ट्रीय उद्योग नीति के निर्माण में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका थी। इस जीवन में उनके व्यक्तित्व के सभी आयाम उभर कर सामने आए। अगर विदेशी महापुरुषों पर आधारित जीवनियों की बात करें तो भारत के राजनेताओं की जीवनी प्रसिद्ध तो थी ही, साथ साथ विश्व के नेताओं और महापुरुषों की जीवनियां भी भारत में खूब पढ़ी जाती थी। हम गुलाम थे, अन्य देश भी गुलाम, फिर कैसे किनकी मदद से वे आज़ाद हुए? इन सवालों का जवाब इस तरह की जीवनी बड़ी सरलता से मिल जाता है। यही वजह है कि आज़ादी से पूर्व अनेक विदेशी महापुरुषों पर आधारित जीवनियां लिखी भी गईं और पाठकों द्वारा तन्मयता से पढ़ी भी गईं। आज़ादी के बाद इनमें तेजी से गिरावट आई। हिंदी क्षेत्र में दो जीवनीकारों की जीवनियां ने अच्छी खासी चर्चा बटोरी। इसमें राहुल सांकृत्यायन के Stalin, Lenin, Karl Marx, Mao Zedong सभी उन्नीस सौ चौवन में आई और रामविलास शर्मा कृत मार्क्स, चौस्की और एशियाई समाज उन्नीस सौ छियासी में। अगर हम हिंदी साहित्यकारों पर आधारित जीवनी की बात करें तो जो रचनाकार विभिन्न क्षेत्रों के लोगों से प्रभावित होकर उन पर जीवनियां लिख रहे थे, वो अपने क्षेत्र के प्रभावशाली व्यक्तित्व को दरकिनार नहीं कर रहे थे। अगर हिंदी साहित्यकारों ने अपने अनुभव और अध्ययन के फलस्वरूप बहुत सुंदर जीवनियां लिखी तो यहाँ कुछ नाम हम हम ले सकते हैं, जैसे बाबू राधा कृष्णनाथ के भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र का जीवन चरित्र 1904 में, आचार्य रामशंकर शुक्ल कृत बाबू राधा कृष्णदास 1913 में, श्री ब्रजरत्न दास कृत भारतेंदु हरिश्चंद्र 1948 में, श्री ऋषि जैमिनी कौशिक बरुआ कृत माखनलाल चतुर्वेदी 1960 में, मदन गोपाल कृत कलम के मजदूर उन्नीस में, डॉक्टर रामविलास कृत निराला की साहित्य साधना उन्नीस सौ उनहत्तर में। अब अगर हम महिलाओं पर जो आधारित जीवनियां लिखी गई उन पे बात करें तो अमूमन यह धारणा रहती है कि स्त्री पर साहित्य बहुत बाद में जाकर लिखा गया। लगभग 1950 के बाद जीवनी क्षेत्र में तो यह धारणा और भी पुख्ता हो जाती है, परंतु अध्ययन के पश्चात हमको यह मालूम होता है कि स्त्रियों द्वारा लिखा गया साहित्य कम है, मगर स्त्री केंद्रित साहित्य प्रचुर मात्रा में। इस पर शोध न होने की वजह से इन्हें किनारे तो कर दिया गया, लेकिन जीवनी क्षेत्र की बात करें तो भारतेंदु युग में महिलाओं पर केंद्रित जीवनी लेखन आरंभ हो गया था। भारतेंदु युग के जीवनी लेखकों में कार्तिक प्रसाद खत्री ने अहिल्याबाई का जीवन चरित्र अठारह सौ सत्तासी, मीराबाई का जीवन चरित्र 1890 में यह जीवनियां लिखी गई। काशीनाथ खत्री ने बहुत सुंदर दो जीवनियां और लिखी, हिंदुस्तान के अनेक रानियों का जीवन चरित्र अठारह में, भारतवर्ष की विख्यात स्त्रियों के जीवन चरित्र अठारह सौ तिरासी में। डॉक्टर नगेंद्र द्वारा संपादित पुस्तक हिंदी साहित्य का इतिहास में इस पर भी चर्चा मिलती है। पुस्तक में चर्चित जीवनियों की सूची दी गई है, उसको हम पढ़ सकते हैं। रानी भवानी 1904 में, पतिव्रता स्त्रियों के जीवन चरित्र 1904 में, रमणीय रत्नमाला 1907 में, वीर पत्नी संयोगिता 1912 में, आदर्श महिलाएं 1917 में, ऐतिहासिक स्त्रियां 1912 में, विदुषी स्त्रियां भाग एक दो उन्नीस सौ बारह में, विदुष भारतीय विदुषी 1912 में, भारतवर्ष की वीर माताएं 1913 में, रानी दुर्गावती 1914 में, नूरजहां 1912 में, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई 1918 में। और कुछ ऐसी भी जीवनियां मिलती हैं जिनके करीबियों ने लिखा, जो खास लोग थे वो लोग जीवनियां लिखते हैं। अगर हम जीवनी लेखन संबंधित चुनौतियों की भी चर्चा करें तो उसमें से यह भी बताया जाता है कि जीवनी लिखने का कार्य उस समय कठिन हो जाता है जब चरित्र नायक में माता पिता, पति पत्नी, गुरु शिष्य का संबंध होता है। इसके बावजूद अगर अनुभव या किसी व्यक्ति को गहराई से जानने की बात हो तो करीबी व्यक्ति ही सामने वाले के मन के धागों तक पहुंच पाता है और उसकी सत्य, सत्यता पर श्रद्धा भाव के चलते सवाल तो खड़ा होता है, मगर जीवन से संबंधित। चरित्र नायक के मनोविज्ञान को उन्होंने करीबी व्यक्ति द्वारा ही बेहतर रूप से जाना और समझा जाता है। अगर कुछ हम ऐसी जीवनियों की बात करें तो शिवरानी देवी कृत प्रेमचंद घर में 1944 में, अमृत राय कृत कलम के सिपाही उन्नीस सौ बासठ में, कुमुद नागर कृत वट वृक्ष की छाया अपने पिता अमृतलाल नागर की स्मृतियों पर लिखा गया था। श्री शोभाकांत कृत बाबूजी नागार्जुन पर आधारित है। गायत्री कमलेश्वर कृत कमलेश्वर मेरे हमसफर 2005 में, डॉक्टर तेज बहादुर चौधरी कृत मेरे बड़े भाई शमशेर जी उन्नीस सौ पंचानवे में, सुलोचना रांघे राघव कृत राघव एक अंतरंग परिचय उन्नीस सौ संतानवे में, श्रीमती महिमा मेहता कृत उत्सव पुरुष श्री नरेश मेहता। अगर हम कुछ प्रमुख जीवनी की बात करें तो विष्णु प्रभाकर कृत आवारा मसीहा, विष्णु प्रभाकर कृत आवारा मसीहा सन 1974 में लिखी गई साहित्यकार शरतचंद्र पर लिखी गई एक प्रसिद्ध जीवनी है। जीवनी साहित्य पर चर्चा की जाए तो इसे बिल्कुल भी अनदेखा नहीं किया जा सकता। कारण कई हैं। पहला, ये इसकी सृजनात्मकता की अद्भुत शैली में लिखा गया। जीवनी को उपन्यास की रोचकता प्रदान की गई। इसके लिए उपन्यास के जो कई ढंग होते हैं इसमें अपनाया गया। दूसरी की विष्णु प्रभाकर जी ने कई सालों तक शरतचंद्र के जीवन और व्यक्तित्व का अध्ययन किया। इसको समझा जाना चाहिए कि अगर विष्णु प्रभाकर आवारा मसीहा लिख रहे हैं तो उन्होंने शरतचंद्र के जीवन और व्यक्तित्व, मतलब जीवन पूरा और उनका जो कैसा व्यक्तित्व था, दोनों का उन्होंने अध्ययन किया। फिर उसको इसको इसको उन्होंने जीवनी में में लिखा या जीवनी के जो आवारा मसीहा उसमें देखा जा सकता। तीसरी खास बात कि इस जीवनी में रचनाकार और रचना का क्या संबंध होता है, इसे शरतचंद्र और उनके साहित्य को उद्घाटित करते हुए बहुत ही रोचक ढंग से उन्होंने दिखाया। जब इस जीवनी ने साहित्य में कदम रखा तो बहुत मामलों में यह चर्चा का केंद्र बनी। विष्णु प्रभाकर लिखते हैं कि आवारा मसीहा नाम को लेकर काफी ऊहापोह मची।
वे अर्थ किए गए जिनकी मैंने कल्पना भी नहीं की थी। मैं तो इस नाम के माध्यम से यही बताना चाहता था कि कैसे एक आवारा लड़का अंत में पीड़ित मानवता का मसीहा बन जाता है। आवारा और मसीहा दो शब्द हैं, दोनों में एक ही अंतर है। आवारा मनुष्य में सब गुण होते हैं, पर उसके सामने दिशा नहीं होती। जिस दिन उसे दिशा मिल जाती है, उसी दिन वह मसीहा बन जाता है। इसके साथ इसकी कल्पनाशीलता पर भी प्रश्न उठे। कल्पना के अधिक प्रयोग की संभावना मिलते ही विद्वानों ने इसकी सत्यता पर भी प्रश्न खड़ा किया। इस पर विष्णु प्रभाकर जी ने स्पष्ट करते हुए कहा कि जीवनी की एक भी पंक्ति कल्पना के अधिक प्रयोग की संभावना मिलते ही जो विद्वान इसकी सत्यता पर प्रश्न खड़ा किया, इस पर विष्णु प्रभाकर जी ने स्पष्ट करते हुए कहा कि जीवनी की एक भी पंक्ति कल्पना पर आधारित नहीं है। जितनी जानकारी उन्होंने हासिल किया उतना उन्होंने लिखा। और आवारा मसीहा का अंग्रेजी, उर्दू, बांग्ला, मलयालम, पंजाबी, सिंधी, तेलुगु, गुजराती और रूसी अनुवाद भी खासा मकबूल है। पाकिस्तान और बांग्लादेश में जिन भारतीय साहित्यिक कृतियों को सबसे ज़्यादा पढ़ा और सराहा जाता है, उनमें आवारा मसीहा प्रमुख है। इससे इसके लोकप्रियता को जाना जा सकता है कि किस प्रकार यह जीवनी भारत में ही नहीं, मतलब जितना मैंने अनुवादों का जिक्र किया, उन देशों में में भी इस जीवनी को खूब पढ़ा गया। अर्थात यह जीवनी कहीं न कहीं भारत के साथ साथ पूरे विश्व पर अपना प्रभाव डालती है। अगर हम कुछ और रोचक जो प्रयोग हुए जीवनी साहित्य में, उनका भी अगर हम उल्लेख करें तो हम देखते हैं कि जीवनी साहित्य को लेकर हिंदी जगत में कई अच्छे प्रयोग देखने को मिलते हैं। श्री जगदीश चंद्र माथुर ने, जिन्होंने जीना जाना लिखकर एक ऐसा ही प्रयोग किया, इसमें सात साहित्यकारों, दो राजनेताओं और एक विचारक, एक कलाकार और एक अभिनेत्री का चरित्र लेख प्रस्तुत किया गया है। एक अन्य प्रयोग भी मिलता है जहां कुछ ऐसी भी रचनाएं की गईं जिसमें व्यक्तित्व के संघर्ष को आत्मकथात्मक शैली का रूप देकर उसे बहुत हद तक आत्मकथा के ढांचे में गढ़ दिया गया। इस तरह के साहित्य आत्मकथा और जीवनी के बीच क्षितिज बन बैठे होते हैं। इस तरह के साहित्य किन्हीं और के द्वारा लिखे जाने के कारण जीवनी माने जाते हैं, मगर आत्मकथात्मक शैली के कारण आत्मकथा की श्रेणी में आ जाते हैं। अगर इसके कुछ हम प्रमुख प्रमुख उदाहरण देखें तो विष्णुचंद शर्मा द्वारा रचित मुक्तिबोध की आत्मकथा जो उन्नीस सौ चौरासी में आई, सूर्यप्रसाद दीक्षित द्वारा रचित निराला की आत्मकथा जो 1970 में आई। हम आज आप लोग के सम्मुख जीवनी साहित्य पर विस्तार से बातचीत कर रहे थे। मैं समझता हूँ कि जीवनी साहित्य पर यह बहुकोणी दृष्टि से जो मैंने चर्चा की, इस से आप बहुत ही लाभान्वित होंगे और जीवनी साहित्य के जो अलग-अलग हमने आपके सम्मुख रचनाकारों को बताया, जीवनीकार जो थे उनकी जो जीवनियाँ थीं उन, उन उनको आपके सम्मुख रखा। मैं समझता हूँ प्रिय विद्यार्थियों, आप इससे ज़रूर लाभान्वित होंगे और आपको पढ़ने में यह आज का जो व्याख्यान था हमारा बहुत ही लाभदायक सिद्ध होगा, ऐसा मैं आशा करता हूँ। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। नमस्ते।